नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज बात होगी logistics park के बारे में। logistics park के कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझेंगे आखिर ये जैसे है क्या है, कैसे काम करता है, इसके मुख्य फ़ायदे क्या हैं और आजकल जितने भी एडवांस टेक्नोलॉजी से लाए सुसज्जित जितने भी logistics park हैं उसकी डिमांड इतनी क्यों है। तो जैसे अभी हम समझ पा रहे हैं कि पहले भी logistics park जो होते थे उतने हाईली एडवांस फीचर उसमें टेक्नोलॉजी नहीं होती थी, नॉर्मली होते थे, जैसे स्टैक करने के लिए मैक्सिमम चीज़ों को रखा जाता था वहाँ पे। जो मेन हब होते थे, नेशनल हब हो गए, पोर्ट एरिया हो गया, एयर कनेक्टिविटी वाला एरिया होगा, वहाँ पे नॉर्मली बनाए जाते थे। लेकिन आजकल इनकी डिमांड जब से कोरोना है, आजकल इनकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा कोरोना के बाद से इसकी बढ़ गई है, क्योंकि जो भारत सरकार की जो मेक इन इंडिया इनिशिएटिव है, vocal local for vocal for local जो इनिशिएटिव है, उस मिशन के तहत भी भारत जो भारत का जो इन्वेस्टमेंट है वो विदेशी एफडीआई को ज़्यादा वो कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है कि आओ भारत में निवेश करो, क्योंकि वोकल फॉर लोकल और मेड इन इंडिया इनिशिएटिव ऐसा है कि जो भारत में एक संभावना को जन्म दे रहा है, इन्वेस्टमेंट की संभावना को जन्म दे रहा है। और इसके जैसे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर काफ़ी बूस्ट में है, काफ़ी बूस्टअप की ओर अग्रसर हो रहा है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर अगर बूस्ट होगा तो भारत की इकोनॉमी भी ऐसे ही डेवलप होती रहेगी। तो logistics park को कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझेंगे आखिर है क्या और कैसे काम करता है। जैसे हम पहले पॉइंट में देख पा रहे हैं, logistic park is an industrial area specially design for storage, management, distribution and transportation of various goods. जैसे इंडस्ट्रियल एरिया है, एक, एक तरह से इंडस्ट्रियल एरिया है, जिसमें क्या होता है मैक्सिमम जो जितने भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो क्या करती है, जितने भी हब हैं, जैसे नेशनल हब हो गया, एयरपोर्ट से रिलेटेड जहाँ पे एयरफील्ड हो, रेलवे कनेक्टिविटी जहाँ पे बेटर हो, या कोई शिप शिप एरिया हो, शिप यार्ड एरिया, वहाँ के अगल बगल एरिया ये बनाया जाता है इंडस्ट्रियल एरिया। जिससे क्या होता है मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी लोगों, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी उनके प्रोडक्ट को प्रदान की जा सके। तो इसके लिए बेसिकली इसका है स्टोरेज मैनेजमेंट। स्टोरेज मतलब जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अपने उत्पाद को ला के वहाँ पे स्टोर कर पाएँ, अच्छे से उसको मैनेज कर पाएँ, कहाँ कैसे रखना है, क्या रखना है, मैनेज कर पाएँ, डिस्ट्रीब्यूट कर पाएँ वहाँ से, अगर लोकल मार्केट में वहाँ से डिस्ट्रीब्यूट कर पाएँ। फिर ट्रांसपोर्टेशन है various good and transportation, transport कर पाएँ एक जगह से दूसरी जगह। दूसरा पॉइंट है इसमें logistic park are also used for assembly, packing and processing. इसके अलावा स्टोरेज और उसके अलावा भी इसमें जो भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां उसमें अपने सामान को छोटे स्तर पे असेंबली भी कर सकती है। जैसे कोई सपोज कोई उत्पाद दो पार्ट में बन गया, उसको वहाँ पे असेंबल कर दिया जाएगा, उसको पैकेजिंग कर दिया जाएगा, उसको फिर प्रोसेसिंग भी करके फिर उसको स्टोर करके रखा जाएगा और जिससे डिस्ट्रीब्यूट भी किया जा सकता है, वहाँ से ट्रांसपोर्ट भी, भी किया जा सकता है। ये भी फैसिलिटी अभी जितने एडवांस टेक्नोलॉजी वाले logistics parks हैं वहाँ पे दी जा रही हैं। थर्ड पॉइंट है companies can use logistic park to operate and serve local, regional and international market. जैसे अभी हमने डिस्कस किया था कि कंपनी जितने भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ हैं, जो भी मैं नेशनल हब हैं या जो मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी से सुसज्जित जितने भी जगह हैं, वहाँ पर अगर कोई भी एडवांस टेक्नोलॉजी वाला कोई logistics park अगर है तो वहाँ पे कंपनियाँ ज़्यादा अप्रोच करेंगी, जितनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ ज़्यादा अप्रोच करेंगी अपने प्रोडक्ट को वहाँ पे स्टोर करने के लिए, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क अपने बढ़ाने के लिए, लोकल लेवल पे, रीजनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे।
चौथा पॉइंट जैसे है, देख पा रहे हैं कि logistic park fulfil all the logistic needs like security management, inventory and warehouse optimization, cost effective and environmental friendly. Logistic park जितने भी होते हैं वो क्या भी एडवांस टेक्नोलॉजी वाले क्या प्रदान कर रहे हैं, जितने भी नीड्स, जितने भी लॉजिस्टिक नीड होनी चाहिए सब लगभग सभी तरह के प्रोवाइड कर रहे हैं। सिक्योरिटी मैनेजमेंट भी प्रोवाइड कर रहे हैं। आ, उसके बाद inventory and warehouse optimization, जितने भी इन्वेंट्री हैं वो और वेयर हाउस का मैक्सिमम उपयोग आप कर सकते हैं। जितनी भी कंपनियां वहाँ पे अगर टाई अप करती हैं उनके साथ अगर कोई एग्रीमेंट करती हैं वेयर हाउस में कंपनियों के साथ, वेयर हाउस मैनेजमेंट कंपनियों के साथ, तो उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन डे वन से ही शुरू हो जाता है। एक तरह से कॉस्ट इफेक्टिव है कंपनियों के लिए, इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है। फिर उसके बाद से आता है पांचवा पॉइंट। पांचवा पॉइंट में देखेंगे logistic park location are precisely perfect which help in storage, shipping and distribution network for present and future. Logistic park location के अनुसार से काफ़ी महत्वपूर्ण जगहों पे होते हैं। जितने भी एडवांस टेक्नोलॉजी वाले पार्क अभी बनाए जा रहे हैं या कहीं कहीं बन रहे हैं, नेशनल हब के नज़दीक या एयरपोर्ट के नज़दीक या शिप एरिया के नज़दीक, समुद्री एरिया के नज़दीक, तो इसमें क्या होता है, या रेलवे कनेक्टिविटी के नज़दीक, तो एक इनका लोकेशन काफ़ी परफेक्ट होता है। हर जगह कनेक्टिविटी होती है, ये रोड कनेक्टिविटी होती है, एयरलाइन कनेक्टिविटी होती है, ट्रेन कनेक्टिविटी होती है, ट्रेन कॉरिडोर कनेक्टिविटी होती है। शिप आपको इंटर विद इन इंडिया में अगर शिप के थ्रू कहीं मेटल भेजवाना, जैसे बनारस से भी हल्दिया नया अभी शुरू हुआ था, वैसे ही अगर शिप के थ्रू कहीं भिजवाना हो विद इन इंडिया या पूरे अब्रॉड में भी कहीं भी ग्लोबल लेवल पे, तो ये चीज़ें वहाँ पे इतनी प्रिसाइजली परफेक्ट होती है, लोकेशन की सब जगह फुलफिल कवर कर लेती है वो, तो ये भी इसमें काफ़ी हेल्प होता है। तो इसलिए कंपनियाँ ज़्यादा प्रेफर कर रही हैं स्टोरेज के लिए कि ऐसे जगह पे स्टोर किया जाए जहाँ से उनकी कनेक्टिविटी बूस्टअप हो जाए और मल्टीपल कनेक्टिविटी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को मिल पाए, जिससे उनका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क काफ़ी बड़ा लंबा चौड़ा हो जाए और वो अपने जितने प्रोडक्ट हैं उनको ग्लोबल लेवल पे, नेशनल लेवल पे पूरे अपने ज़्यादा एरिया में फैला, मतलब डिस्ट्रीब्यूट कर पाएँ अपने प्रोडक्ट को, प्रेजेंट के लिए भी और फ्यूचर के लिए भी। तो इसका अगले पॉइंट पे डिस्कस करते हैं। Logistic park are connected to the multi modal of transportation. जितने तरह के ट्रांसपोर्टेशन है logistics park के नियर अबाउट में आपको मिलेंगे। मेजर जो ट्रांसपोर्टेशन है जैसे रेल कॉरिडोर हो गया, रोड कनेक्टिविटी हो गया, एक्सप्रेस वे हो गया कनेक्ट कनेक्टिविटी, या तो फिर आपका शिप कनेक्टिविटी हो गया, या आपका एयरवे कनेक्टिविटी हो गया। टोटल कनेक्टिविटी आपको एक ही नियर अबाउट एरिया में लोकेशन आपको इतना प्रिसाइजली रहेगा कि नियर अबाउट एरिया में आपको ये सब कनेक्टिविटी मिलेगी। Logistic park store goods, sort products, management, fulfilment, operation and complete other distribution activity. Logistic park में बेसिकली गुड्स, जितने भी मैन्युफैक्चरिंग गुड्स है उसको स्टोर करने की uh, उनके पास कैपेसिटी होती है, उनको सॉर्ट कर सकते हैं आप अपने रेंज के अनुसार उसको सॉर्ट कर सकते हैं प्रोडक्ट को। मैनेजमेंट, फुलफिलमेंट, ऑपरेशन, जितने भी मैनेजमेंट के ऑपरेशंस होते हैं वो भी वहाँ पे फुलफिल हो जाती है। बहुत तरह के ऑपरेशन बहुत तरह के होते हैं। And complete other distribution activities, और जितने भी अदर डिस्ट्रीब्यूशन एक्टिविटीज़ हैं वो भी यहाँ पे कंप्लीट अच्छे से अच्छे तरीके से मैनेजमेंट स्किल्स के तहत किए जाते हैं। तो ये हो गया, फिर आगे वाले पॉइंट में डिस्कस करेंगे, देखते हैं आगे फिर और कुछ पॉइंट और भी हैं तो इसको भी देखते हैं। अभी एक नंबर पॉइंट में देखेंगे, easier to reduce shipping cost by lowering drayage charges, maximizing the effect of truck turns and minimizing how many trucks are needed on the road. जितनी भी कंपनियां हैं वो शिपिंग नेटवर्क में एक ड्राई चार्जेज होता है, वो कॉस्ट मिनिमाइज कर सकती हैं, जिससे क्या होगा, जितने भी ट्रक के टर्न्स लग रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से वेयर हाउस तक या वेयर हाउस से डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क तक, लोकल डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क तक, तो उसमें ट्रक का जो टर्न्स होता है वो काफ़ी मिनिमाइज हो जाता है। मिनिमाइज होगा तो ट्रक्स के जो नीड्स होंगे कम, रोड पे कम हो जाएंगे। ये उनसे उनका क्या होगा, उनसे उनका जो कॉस्ट इफेक्टिव एक तरह से हो जाएगा और कॉस्ट उनका काफ़ी ज़्यादा बचत होगा जितनी भी कंपनियाँ हैं। तो एक पॉइंट हो गया। फिर उसका नाइन्थ नंबर पॉइंट में, नाइन्थ नंबर पॉइंट में देखेंगे, the docking and storage space can help to manage deliveries and shipment by organizing the drivers and improving unloading and loading times. इसमें क्या होता है ना, docking and store storing place, जैसे बहुत सारी जैसे कोई नेशनल हब में कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की गाड़ी जा रही है तो वहाँ पे इतना ज़्यादा रश होता है कि अगर सिटी के अंदर ही कोई अगर पुराना टाइप का उनका वेयर हाउस है तो फिर उसमें क्या इतना रश रहता है, लोडिंग उसमें स्टोरेज खड़ा रहेगा, लाइन में खड़ा रहेगा, कब नंबर आएगा पता नहीं, कब अनलोड होगा पता नहीं। तो ये सब चीज़ें मैनेजमेंट के अनुसार से नहीं होती थी पहले। तो अभी क्या होता है, जितने एडवांस टेक्नोलॉजी वाले जितने आ रहे हैं logistics parks, उसमें क्या डॉकिंग और स्टोरिंग, डॉकिंग मतलब ट्रक को आया समय से उसको अनलोड करना, समय से सेग्रीगेशन में उसको ट्रक को रखना, समय से उसको अनलोड करना, फिर उसको मेटल को इमीडिएटली स्टोर कर देना एज पर जितने भी गवर्नमेंट के नॉर्म्स हैं उसके अनुसार से, क्योंकि इसमें स्टोरेज में क्या होता है, गवर्नमेंट के बहुत सारे नॉर्म्स होते हैं वो भी फुलफिल करना पड़ता है, तो इसको भी नॉर्म्स को पूरा करते हुए ये सब चीज़ें वहाँ पे करनी पड़ती हैं। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा ये हेल्प करता है, जितने भी logistics parks होते हैं काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं डॉकिंग के लिए, स्टोरेज के लिए, फिर आपका organising the shipments, driver and improving loading unloading time, जैसे उसमें लोडिंग अनलोडिंग टाइम भी काफ़ी ज़्यादा, जैसे कोई ट्रक आ गया उसको इमीडिएटली अनलोड करके उसको मेटल स्टोरेज कर सकते हैं, उसको ट्रक ड्राइवर ड्राइवर को भी इमीडिएटली कंपनी के पास भेज सकते हैं, जिससे क्या होगा उनका टर्म भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और मेटल भी जल्दी जल्दी आएगा आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से, जिससे लोडिंग अनलोडिंग टाइम भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा, कॉस्ट इफेक्टिव इफेक्टिव होगा। और जो फाइनल पॉइंट है, the logistic park other benefit, इसका और इसके अलावा इसके कुछ और भी अदर बेनिफिट्स हैं। जैसे क्या होगा, ये बहुत तरह के जो और भी कंपनियां हैं अदर फील्ड से रिलेटेड, वो भी इसमें आके अपना काम करेंगे। जैसे आपका कंस्ट्रक्शन कंपनियां होगी, आपकी सर्विस प्रोवाइडिंग कंपनियां होगी, आपकी ट्रक वाली कंपनियां होगी, जितनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, ऐसे बहुत सारी कंपनियाँ आएंगी और इसके साथ पार्क के साथ जुड़ेंगे, क्योंकि वहाँ पे उनको जॉब, वहाँ पे उनको बहुत सारे अवेलेबल रिसोर्सेज मिलेंगे अपने काम करने के लिए, जिससे बहुत सारी कंपनियाँ वहाँ पर आके काम करेंगे। इसके अलावा इसमें क्या होगा, बहुत सारे जॉब क्रिएशन होंगे। Job creation in the sense इतने बल्क मात्रा में जॉब क्रिएशन होंगे। इसके अलावा पोटेंशियल अब मेनी जॉब के पोटेंशियल, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग जितनी कंपनियाँ, सभी तरह की मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ वहाँ पे अपने मेटल को स्टोरेज करेंगी, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वहाँ पे जॉब क्रिएशन होगा। जैसे मेनी जॉब की पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। इससे क्या होगा, ट्रैफिक में काफ़ी ज़्यादा रिडक्शन हो जाएगा, ट्रैफिक काफ़ी मैनेजेबल हो जाएगा और रिडक्शन इसमें काफ़ी ज़्यादा कमी हो जाएगी। Better access to environmental friendly transportation, इसमें क्या होगा, इन्वायरमेंटल फ्रेंडली जितने भी ट्रांसपोर्टेशन है उसमें बेटर एक्सेस मिलेगा, सच एज रेल ट्रांसपोर्टेशन और inland barges, lower carbon emission and fuel demands. जिससे क्या होगा, जितने भी आपका इन्वायरमेंटल फ्रेंडली ट्रांसपोर्टेशन मोड है उस पर अगर आपका मेटल होगा तो इको फ्रेंडली हो जाएगा एक तरह से, कार्बन का इमिशन कम होगा, फ्यूल की डिमांड कम होगी, आपका इंपोर्ट जो फ्यूल इंपोर्ट बिल होगा वो कम हो जाएगा। तो इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट बेनिफिट होगा। और अगर ये चीज़ें अगर अगर पूरे इंडिया में अगर काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट अगर हर एरिया में अगर इसका ज़्यादा logistics park का ज़्यादा अगर इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी हो जाता है तो लोकल जितने भी लोकल लेवल की छोटी छोटी कंपनियां उनका वो काफ़ी ज़्यादा बूस्टअप देखने को मिलेगा और इंटरनेशनल लेवल पे सब कंपनियां अपने प्रोडक्ट को कम्पीट कर पाएंगी, क्योंकि बेटर कनेक्टिविटी मिल जाएगी उन लोगों को। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। आज के लिए धन्यवाद, जय हिंद।